Hello friends, W S cube tech के चैनल पे मैं सुरेंद्र आपका एक बार फिर से वेलकम करता हूं। पिछले वीडियो में हमने डिस्कस कर रखा था dictionaries क्या होती है, कैसे हम लोग अपने dictionaries को क्रिएट करते हैं, कैसे इस dictionary के अंदर हम लोग अपने और एलिमेंट्स जो हैं यानी कि अपनी और कुछ कीज को ऐड कर सकते हैं, कैसे हम लोग उसको एडिट कर सकते हैं, किस तरीके से हम लोग अपनी कीज के बेस पे वैल्यूज को एक्सेस कर सकते हैं। ठीक है, ऐसे बहुत सारे ऑपरेशंस हम लोग थ्योरेटिकल डिस्कस कर चुके थे। तो फ्रेंड्स इसको प्रैक्टिकली हम लोग डिस्कस करते हैं। उसके लिए फ्रेंड्स मुझे यहाँ पर अपना सॉफ्टवेयर स्टार्ट करना पड़ेगा। आप जो भी यूज़ कर रहे हैं फ्रेंड्स, मैं आइडल यूज़ कर रहा हूँ, I D L E। ठीक है, तो आइडल सॉफ्टवेयर के अंदर आपको क्या करना है फ्रेंड्स, यहाँ जब आप देखेंगे आपकी आईडी जब ओपन हो जाएगी तो फ्रेंड्स अगर आप चाहें तो एक नई फाइल भी क्रिएट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर सीधा सीधा शेल पे ही काम कर लेता हूँ क्योंकि हम लोग यहाँ थोड़ा डेमोन्स्ट्रेशन देख रहे हैं। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक dictionary क्रिएट करता हूँ डी। ठीक है, डी इक्वल्स टू, इसके बाद में फ्रेंड्स आपको क्या करना है, डबल कोट्स यानी कि इस स्ट्रिंग के अंदर आपको लिखना है जैसे फ्रेंड्स नेम। अब नेम की वैल्यू क्या है फ्रेंड्स, तो किसी का नाम है सपोज स्वाति। ठीक है, इस टाइप से कॉमा करता हूं फ्रेंड्स। मैं यहाँ एक और एलिमेंट ऐड करना चाहता हूं, आप चाहें तो एंटर भी कर सकते हैं। जैसे फ्रेंड्स मैं इस बार लिखने वाला हूं यहाँ पर एज। ठीक है, तो एज कितनी है स्वाति की फ्रेंड्स, मैं लिख देता हूँ सपोज 42। ठीक है, अब 42 अपने पास क्या है फ्रेंड्स, वो है नंबर, इसलिए फ्रेंड्स मैंने इस 42 को क्या कर दिया है यहाँ पर एज अ नंबर रखा, डबल कोट्स यूज नहीं किया है। इसी टाइप से फ्रेंड्स अगर हम लोग यहाँ पर देखना चाहते हैं एड्रेस, ठीक है, तो एड्रेस क्या होगा स्वाति का, तो फ्रेंड्स हम लोग यहाँ स्टोर कर सकते हैं, जैसे ऐसे ही कोई भी एरिया आप लिख सकते हैं। फ्रेंड्स मैं ऐसे लिख देता हूँ सपोज CHB, एक एरिया है, ठीक है, CHB। तो इसी तरीके से फ्रेंड्स कुछ और एलिमेंट्स अगर आप यहाँ स्टोर करना चाहते हैं फ्रेंड्स, मैं लिख देता हूँ सपोज फोन नंबर। अब फोन नंबर किस टाइप का होगा फ्रेंड्स, तो यहाँ मैं उसको स्ट्रिंग में लिख रहा हूँ जैसे nine eight seven six five four three two one zero, ऐसी कोई रैंडमली मैंने यहाँ एक नंबर डाल दिया। ठीक है, तो इस टाइप से फ्रेंड्स अपनी जो यहाँ पर dictionary है वो कंप्लीट हो गई है। इस dictionary में कितने एलिमेंट्स हैं, कितने आइटम्स हैं फ्रेंड्स, टोटल अपने पास 4 है। एक नेम है, एक एज है, एक एड्रेस है और एक फोन नंबर है। अब इनकी वैल्यूज, नेम क्या है फ्रेंड्स स्वाति, एज क्या है 42, एड्रेस क्या है CHB, phone number क्या है nine eight seven six five four three two one, जो भी जो भी इसके अपने यहाँ स्टोर किया है। तो फ्रेंड्स इस टाइप से अपनी dictionary यहाँ पर कंप्लीट हो जाती है। आपको कुछ चीजें यहाँ ऑब्जर्व करनी थी। डी यानी कि यहाँ पे क्या है, इस dictionary का नाम आप चाहें जो ले सकते हैं, इक्वल्स टू, उसके बाद फ्रेंड्स करली ब्रैकेट्स स्टार्ट होता है, करली ब्रैकेट्स ऑफ होता है। तो ये बताता है यहाँ से dictionary शुरू होगा, यहाँ पर dictionary क्लोज लास्ट में। ठीक है, उसके बाद में जो भी कीज हैं डबल कोट्स में बता सकते हैं। आप चाहें तो फ्रेंड्स यहाँ पर कीज को जो है वो स्ट्रिंग ले सकते हैं, आप चाहें तो नंबर ले सकते हैं, अभी हम लोग देखेंगे। आप चाहें तो वहां पर एज ए ट्यूपल भी वहां उसको एज अ की स्टोर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स एक बार हम इतना ही करते हैं, देखिए हमारा डी कंप्लीट हो चुका है, यानी कि dictionary क्रिएट हो चुकी है। इस dictionary की जो भी वैल्यू है वो देखना चाहते हैं आप डी लिख दीजिए, डी की जो भी वैल्यू है यानी कि पूरी dictionary आपको प्रिंट करके दिखाएगा।
इसी टाइप से अगर हम लोग फ्रेंड्स यहाँ पर चाहते हैं पर्टिकुलर किसी एक एलिमेंट को देखना, ठीक है, तो फ्रेंड्स मैं ऐसा कर सकता हूँ डी ऑफ एज, ठीक है, अब डी की एज क्या है अगर हम ये देखना चाहते हैं तो हमें पता है फ्रेंड्स क्या है 42, देखिए क्या है 42। इसी टाइप से फ्रेंड्स अगर मैं लिखता हूँ डी की आ, जो भी फोन नंबर, सपोज PNO, ठीक है, तो देखेंगे इसका फोन नंबर क्या आ रहा है, जो भी 9876 समथिंग लिखा है वो फोन नंबर आपको मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स एक्चुअल में डेटाबेस से ऐसे ही आपको डेटा मिलता है जिसको आपको यहाँ पर प्रिंट करवाना होता है या उसको यूज करना होता है। तो फ्रेंड्स एक dictionary अपन को मिली है या अपन ने dictionary क्रिएट की है, उसके डेटा को कैसे आप एक्सेस कर सकते हैं। तो dictionary क्रिएट करना आपको आ गया है, क्या लिखा है डी इक्वल्स टू समथिंग जो भी आप लिख रहे हैं, और उसके एक एलिमेंट को आप किस तरीके से एक्सेस कर सकते हैं। फ्रेंड्स इसी तरीके से मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, एक और dictionary बनाने वाला हूँ। लेकिन फ्रेंड्स अगर आप ऑब्जर्व करें, जैसे मैं इसका नाम लिख देता हूँ, कुछ भी नाम ले सकते हैं, जैसे फ्रेंड्स मैं लेता हूँ यहाँ पर सी, सी का मतलब यह पूरा लिख देता हूँ कोर्स, ठीक है। तो कोर्स, यहाँ पर ना कोर्स नाम की एक टेबल है जिसके अंदर कुछ डेटा पड़ा है, वो अब मैं देखना चाहता हूँ। फ्रेंड्स कोर्स इक्वल्स टू, ठीक है, तो मैं यहाँ पर फिर से बता देता हूँ क्या लिखूंगा फ्रेंड्स, कोर्स का टाइटल, कोर्स का टाइटल क्या है अपने पास, तो फ्रेंड्स वो है अपने पास Python, ठीक है, इस टाइप से। इसी टाइप से फ्रेंड्स मैं इसमें दिखाना चाह रहा हूँ इसकी फीस कितनी है, ठीक है, Python की फीस कितनी है अगर अपन ये देखना चाहते हैं तो ऐसी फ्रेंड्स मैं लिख देता हूँ करीब एटीन थाउजेंड रुपीज जो कुछ भी है। इसी टाइप से फ्रेंड्स मैं यहाँ पे लिखना चाह रहा था कि यहाँ पर इसका ड्यूरेशन कितना होगा, तो ड्यूरेशन जो है फ्रेंड्स वो अपने पास यहाँ हो जाएगा करीब थ्री मंथ, ठीक है, इस टाइप से। अब थ्री मंथ क्योंकि स्ट्रिंग है फ्रेंड्स तो मुझे इसको लिखना पड़ेगा डबल कोट्स में। तो इस टाइप से फ्रेंड्स इसके थ्री एलिमेंट्स जो हैं स्टोर किए हैं, आप देख सकते हैं। कोर्सेज को प्रिंट करके देख सकते हैं, मैंने स्पेलिंग गलत कर दी है, कोर्स ही लिखा है, ठीक है। तो कोर्स के अंदर जो डेटा है वो अपन को यहाँ पर मिल जाता है। अब फ्रेंड्स अगर हम चाहते हैं इसके अंदर डिस्क्रिप्शन भी डालना है, सपोज एक और एलिमेंट मैं इसके अंदर ऐड करना चाहता हूँ, ठीक है, एक और आइटम मुझे ऐड करना है, तो फ्रेंड्स कैसे लिखेंगे, जो कोर्स है, ठीक है, इस कोर्स के अंदर अब देखिए इसको क्या लिखेंगे, कोर्स जो था, अब इस कोर्स में आपको ऐड क्या करना है, तो फ्रेंड्स मैं लिख देता हूँ डिस्क्रिप्शन, ठीक है, डिस्क्रिप्शन। अब डिस्क्रिप्शन का क्या डिस्क्रिप्शन है अपन को वो यहाँ पर स्टोर करना है, तो फ्रेंड्स मैं ऐसे लिख देता हूँ अ प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, आप कुछ भी लिख सकते हैं, ठीक है, मैंने बस इतना ही लिख दिया। फ्रेंड्स इस टाइप से कोर्स के अंदर जो है एक और एलिमेंट, ठीक है, एक और की और उसकी वैल्यू जो है वो स्टोर हो चुकी है। देखना चाहते हैं फ्रेंड्स तो हम क्या लिखेंगे, कोर्स, सिंपल सा है, ठीक है, कोर्स। देखिए आप यहाँ पर इस बार जो है आ, क्योंकि आपको अभी ये सही शायद नहीं दिख रहा होगा तो मैं काम करता हूँ थोड़ा सा इसको ऊपर करके दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं इस बार जो है यहाँ क्या दिख रहा होगा आपको, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज साथ में दिख रहा है। तो इस तरीके से फ्रेंड्स हमने यहाँ पे क्या कर रखा है कि यहाँ एक और एलिमेंट को ऐड कर दिया है। अब फ्रेंड्स हम लोग यहाँ कुछ और काम करना चाह रहे हैं, जैसे हम चाहते हैं ट्रेवर्सिंग करना, ठीक है, इसी टाइप से हम लोग कुछ और इसके ऊपर जो है फंक्शन अप्लाई करेंगे, जैसे कीज, जैसे वैल्यूज, कुछ भी। तो देखते हैं उसको फिर से।
इसी टाइप से फ्रेंड्स हम लोग क्या करते हैं, एक और dictionary क्रिएट करते हैं और इस बार जो है फ्रेंड्स उसकी कीज को हम लोग, क्योंकि पिछले एग्जांपल में हमने देखा था उसको कि वो स्ट्रिंग टाइप की थी, इस बार फ्रेंड्स हम लोग नंबर टाइप की बनाने वाले हैं। तो फ्रेंड्स मैं क्या करता हूँ, इस बार एक और dictionary बना देता हूँ जिसका नाम लिख देता हूँ डी, ठीक है, डी इक्वल्स टू, अब यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए आप ऐसा कर सकते हैं जीरो, जीरो पे आप क्या स्टोर करने वाले हैं, कुछ नाम है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर ये लिख सकता हूँ जैसे कि विनय किसी का नाम है। इसी टाइप से फ्रेंड्स वन पे मुझे कुछ स्टोर करना है, ठीक है। तो फ्रेंड्स वन पे मुझे क्या स्टोर करना है, किसी का नाम जैसे कि राहुल, ठीक है। इसी टाइप से फ्रेंड्स मैं यहाँ पे टू पे कुछ स्टोर करना चाहता हूँ, टू पे क्या स्टोर करने वाला हूँ वो नाम लिख सकता हूँ फ्रेंड्स जैसे कि योगेश। इसी टाइप से फ्रेंड्स मैं यहाँ एक और नाम लिखने वाला हूँ वो है थ्री नंबर पे। तो देखिए जीरो वन टू थ्री ये है अपने पास इंडेक्स, लेकिन बेसिकली फ्रेंड्स वैसे इंडेक्स नहीं है जैसे कि लिस्ट में या अपने पास जो ट्यूपल में या हम लोग जो है वो स्ट्रिंग के अंदर यूज करते थे। ये बेसिकली फ्रेंड्स अपने कीज बन रहे हैं, ठीक है, क्योंकि ये कई बार हम लोग ना हैबिचुअल हो जाते हैं लिस्ट और ट्यूपल्स के बेस पे या हम लोग स्ट्रिंग के बेसिस पे डेटा को लेना। तो फ्रेंड्स इस टाइप से हम अगर खुद चाहते हैं अपनी dictionary बनाना तो ऐसे भी हम लोग कर सकते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं कुछ और नाम लिख देता हूँ जैसे कि तुषार, ठीक है। इस टाइप से कुछ और एग्जाम्पल्स भी हो सकते हैं, मैं इतना ही लिख देता हूँ फ्रेंड्स। डी के अंदर स्टोर हो गया, मैं चाहता हूँ डी को प्रिंट करना, तो फ्रेंड्स जीरो पे विनय, वन पे राहुल, टू पे योगेश, थ्री पे तुषार मिल चुका है। अब फ्रेंड्स मैं चाहता हूँ डी ऑफ जीरो हो तो आप देख सकते हैं विनय मिल जाएगा, डी ऑफ थ्री कर दूंगा फ्रेंड्स तो यहाँ पर तुषार मिल जाएगा। तो क्योंकि हम लोग जानते हैं इस टाइप से इंडेक्सिंग करते थे हम लोग दूसरे डेटा टाइप्स के अंदर, तो यहाँ पर वो ऑप्शन नहीं है, लेकिन फिर भी फ्रेंड्स अगर आप चाहते हैं तो मैनुअली आपको वहां पर उसका इंडेक्स जो है यानी कि कीज जो है वो सेट करनी पड़ेगी जैसे आप चाहें, ठीक है। लाइक नंबर्स भी आप कर सकते हैं। इसी टाइप से फ्रेंड्स हम लोग एज अ ट्यूपल भी जो है वो यहाँ पर एज अ की यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अब फ्रेंड्स अगर हम लोग चाहते हैं यहाँ पर एक एक करके उस डेटा को एक्सेस करना, ठीक है, जैसे पिछले एग्जांपल्स हम लोग देख रहे थे, तो फ्रेंड्स हमने यहाँ पे क्या लिख दिया था, जैसे कि एस एन ओ था, सपोज सीरियल नंबर है, कोर्सेज है, जो भी है, एस एन ओ या यहाँ लिख देता हूँ एस इन्फो, ठीक है। एस इन्फो में हमने यहाँ पे क्या लिख दिया था फ्रेंड्स, तो मैंने लिखा था यहाँ पर जैसे कि आ, कह सकते हैं कि नेम, ठीक है, किसी का नेम है, क्या है नेम फ्रेंड्स, तो वो लिख सकता हूँ मैं जैसे कि सुरेन जो भी, ठीक है। इसी टाइप से फ्रेंड्स मैं यहाँ कुछ और लिख देता हूँ जैसे कि एज, ठीक है, तो मैं लिख देता हूँ एज, एज कितनी है, तो फ्रेंड्स मैं एज लिख देता हूँ यहाँ सपोज थर्टी फोर जो भी है, ठीक है। अब थर्टी फोर के अपने पास नंबर आ चुका है। इसी टाइप से फ्रेंड्स हम लोग और ले लेते हैं जैसे कि पी एन ओ, तो फ्रेंड्स फोन नंबर क्या है, कुछ भी ले सकते हैं, one two three four five six seven eight nine zero, ठीक है। तो ये नंबर है, आप चाहें तो इसको, क्योंकि हो सकता है कई बार हम लोग इसको फ़ोन नंबर जब डेटाबेस में स्टोर करते हैं तो हम लोग बीच में सेपरेटर या डैश या कुछ लगाते हैं, तो ऐसा भी हो सकता है, इसलिए फ्रेंड्स मैं इसको क्या बना देता हूँ एज अ स्ट्रिंग, ठीक है। तो और भी कुछ इन्फॉर्मेशन अगर आप यहाँ स्टोर करना चाहते हैं, जैसे फ्रेंड्स मैं लिख देता हूँ यहाँ पर ईमेल, तो हम लोग ईमेल भी यहाँ पर डाल सकते हैं। उसके लिए ईमेल को मैं कर देता हूँ एज अ स्ट्रिंग टाइप, ठीक है। और ईमेल के अंदर आप जो भी स्टोर करने वाले हैं, जैसे सपोज मैं कुछ भी लिख देता हूँ, वैसे ये वैलिड नहीं है, at the rate Gmail dot com, ठीक है, कुछ भी आप लिख सकते हैं। तो इस टाइप से फ्रेंड्स अपन ने क्या कर दिया, एस इन्फो बना दिया। मैं चाहता हूँ एस इन्फो को प्रिंट करना, ये एस इन्फो प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। अब फ्रेंड्स मैं इसमें से एक एक एलिमेंट को उठाना चाहता हूँ, ठीक है, ट्रेवर्स करना चाहता हूँ। तो ट्रेवर्सिंग के लिए हमें क्या करना पड़ेगा फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर यूज करूंगा एक लूप, फॉर लूप, ठीक है। फॉर ए, कोई भी वेरिएबल ले सकते हैं, इन किस में पड़ा है ये, एस इन्फो में, ठीक है। एस इन्फो जो आपके पास एक dictionary है उसमें बहुत सारा डेटा पड़ा है, एक एक करके, जैसे पहले नेम आएगा, फिर एज आएगा, फिर फोन नंबर आएगा, फिर ईमेल आएगा, एक एक करके फ्रेंड्स एलिमेंट्स जो है हमारे ए के पास आएंगे, ठीक है। और फिर उसके बाद में फ्रेंड्स हम लोग यहाँ प्रिंट कर सकते हैं। अगर फ्रेंड्स मैं लिख दूंगा प्रिंट ए, ठीक है, इस टाइप से, तो फ्रेंड्स ये लूप क्या काम करेगा, ये बेसिकली फ्रेंड्स डिस्प्ले क्या करेगा, केवल आपके पास जो भी कीज हैं, जैसे ये क्या करेगा देख सकते हैं, ये क्या करेगा, केवल नेम, एज, फोन नंबर, इस टाइप से name, age, phone number, email, केवल कीज। अब फ्रेंड्स अगर हमें की मिल जाती है, ठीक है, मैं इसी एग्जांपल को फिर से लिखने वाला हूं, मैं लिख देता हूं for a in S info, ठीक है। अगर आपके पास फ्रेंड्स कीज आपको मिल जाती है, ठीक है, तो आप ऐसा भी तो कर सकते हैं, जैसे कि आप लिख सकते हैं ए, ए जो भी है लाइक यहाँ पर था नेम। अब फ्रेंड्स नेम के बाद मैं यहाँ पर लगाना चाहता हूँ अपना कॉलन, तो कॉलन क्योंकि ये करेक्टर है, डबल कोट्स के अंदर लिख दिया है। इसके बाद में फ्रेंड्स हम लोग क्या चाहते हैं, तो मैं चाहता हूँ ये एस इन्फो जो है उसका ए, यानी कि एस इन्फो का नेम, एस इन्फो की एज, एस इन्फो का फोन नंबर या एस इन्फो का ईमेल जो है वो प्रिंट हो जाए, ठीक है। तो इस टाइप से फ्रेंड्स हम लोग प्रिंट फंक्शन के अंदर कुछ लिख रहे हैं। अगर आप देखेंगे तो इस बार जो है name, age, phone number, email सब एक एक करके आपको इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। तो आपको अच्छे से समझ में आया होगा किस तरीके से हम लोग जो है डेटा को ट्रेवर्स कर सकते हैं। इसी टाइप से फ्रेंड्स हम लोग यहाँ पर जो है कीज और वैल्यूज फंक्शन को भी देखने वाले हैं। जैसे फ्रेंड्स सपोज एस इन्फो में हमारे पास कुछ डेटा पड़ा है, तो फ्रेंड्स मैं देखना चाहता हूँ यहाँ पर एस इन्फो जो भी है डॉट कीज, तो इस इस dictionary के अंदर अपने पास टोटल कौन कौन सी कीज हैं, ठीक है, उसके लिए क्या लिखना, केवल डॉट कीज फंक्शन। इसमें फ्रेंड्स देख सकते हैं name, age, phone number, email ऐसा कुछ है। इसी टाइप से फ्रेंड्स अगर आप चाहते हैं एस इन्फो जो है उसके अंदर आप क्या देखना चाहते हैं इस बार वैल्यूज कौन कौन सी है, तो वो आप देख सकते हैं, आपको मिल जाएगा सुरेन थर्टी फोर समथिंग जो भी फोन नंबर, ईमेल आईडी जो कुछ भी है, ठीक है। तो इस टाइप से फ्रेंड्स आपको यहाँ पर जो है कीज और वैल्यूज फंक्शन समझ में आएगा। कीज क्या करता है, कीज रिटर्न करता है, वैल्यूज क्या करता है, जितनी भी वैल्यूज है वो सब रिटर्न करता है। अब फ्रेंड्स ये जो रिटर्न आपको कर रहा है वो एक सीक्वेंस में कर रहा है, इसलिए अगर आप चाहें तो इसको फ्रेंड्स कन्वर्ट कर सकते हैं लिस्ट के अंदर भी, जैसे एस इन्फो डॉट वैल्यूज। अगर फ्रेंड्स आप चाहते हैं यहाँ पर वैल्यूज को स्टोर करना, ठीक है, एज ए लिस्ट अगर आप लेना चाहते हैं किसी वेरिएबल में स्टोर कर सकते हैं। मैं टेम्परेरी प्रिंट करके दिखा रहा हूं, तो देख सकते हैं फ्रेंड्स इस बार आपको एक एज अ लिस्ट कंटेंट मिला है, ठीक है। सीक्वेंस तो था ही, लेकिन साथ में उसको मैंने लिस्ट में कन्वर्ट करके आपको यहाँ डिस्प्ले किया है। ऐसी फ्रेंड्स अगर आप एस इन्फो डॉट कीज लिख देंगे तो जो कीज है उसको भी आप यहाँ पर एज ए लिस्ट जो है वो कन्वर्ट कर सकते हैं।
ठीक है, तो इस टाइप से फ्रेंड्स कुछ कंटेंट्स जो है या कुछ टॉपिक्स जो है उसको फ्रेंड्स हम लोग पहले थ्योरी में डिस्कस कर चुके थे। इसी टाइप से फ्रेंड्स उन सारे टॉपिक्स को हमने डिस्कस किया है प्रैक्टिकली। आई होप फ्रेंड्स आपको ये सारी चीजें बिल्कुल अच्छे से समझ में आई होगी। एक बार हम थ्योरी में डिस्कस कर चुके हैं, ऐसी फ्रेंड्स फिर से प्रैक्टिकली डिस्कस किया है। तो फ्रेंड्स आई होप ये आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, आपके लिए बेनिफिशियल रहा होगा। इसी टाइप से फ्रेंड्स अगले वीडियो में हम लोग मिलते हैं जिसमें कुछ नए टॉपिक्स के साथ मैं आपसे मिलता हूं। तब तक के लिए आप हमारे साथ बने रहिए। Thank you.